बुनियादी बात यह है कि अटल जी की वो कौन सी विशेषता थी। मेरी अपनी राय में अटल जी की सबसे बड़ी विशेषता ये थी कि उन्होंने भारत की राजनीति को समन्वयकारी राजनीति बनाने की चेष्टा की थी। ये बड़ा भारी नैरेटिव था जो उन्होंने अपने कार्यकाल में इस देश की राजनीति में दिया। विरोधी विचारों में, संघर्षों में, उठापटक में किस तरह से लोगों को एक किसी बिंदु पर लाकर सहमत किया जा सकता है और देश को 20 पार्टियों के परस्पर विरोधी विचारों की 20 पार्टियों के सहयोग से आगे बढ़ाया जा सकता है। मैं नहीं जानता कि ऐसा कोई दोबारा अवसर हम देख सकेंगे जब उन परिस्थितियों में भी देश की जीडीपी की ग्रोथ क्या उसका विकास के का जो पैमाना था वो आठ परसेंट, नौ परसेंट हो रहा हो। ये ये जो बात थी ना कि जिसको कहते हैं हार्मोनाइजेशन, समन्वय, रिकन्सिलिएशन, लोगों में मतभेद को सहमति में बदलना, तो राजनीतिक कौशल यही था और देश की आवश्यकता आज भी यही है, मैं समझता हूँ। और मुझे जो आज सबसे बड़ी कमी खलती है वो ये कि ऐसा कोई व्यक्तित्व नहीं है जो आज देश के विरोधाभासों को, कंट्राडिक्शंस को एक समन्वयकारी आम सहमति की तरफ ले जा सके। मैंने उनको हर परिस्थिति में इसी नीति का अवलंबन करते हुए देखा, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र हो, चाहे वो रूस और अमेरिका के संबंध हो आर्थिक दृष्टि से, सामरिक दृष्टि से, या यहाँ भी स्वदेशी और वैश्वीकरण का द्वंद्व हो, उन्होंने हमेशा ये चेष्टा की कि हम विचारों में समन्वय स्थापित करें, विचारों में परस्पर सहमति लाएँ और देश को आगे बढ़ाएँ।
मतभेद हो लेकिन मनभेद ना हो, और इसीलिए वो सबको साथ लेके चल लेते थे।
देखिए, ये आपने जो बात कही बिल्कुल सही बात कही, परंतु बात इससे भी आगे बढ़ कर के है। ये मनभेद वाली बात घर में तो आसान हो जाती है, दो भाइयों के बीच में मतभेद हो, लेकिन अगर मनभेद भी हो जाए तो परिवार टूट जाता है। तो वहाँ तक तो ये बात बहुत सार्थक होती है कि एक पार्टी के अंदर, संगठन के अंदर लोगों में मतभेद अगर हो रहे हैं, जो स्वाभाविक है, तो भी मनभेद ना होने पाए। लेकिन 20 विभिन्न प्रकार के लोगों में, विभिन्न विचारधाराओं में, विभिन्न संस्कारों में पले पुसे लोगों में और मतभेद हो और मनभेद न हो, ये बहुत कुशलता की बात है। ये सामान्य चमत्कार नहीं है और आज इसकी ही आवश्यकता है।